बॉलीवुड Actress Shraddha Kapoor आज अपना सैंतीसवां जन्मदिन मना रही हैं। Shraddha Kapoor हिंदी फिल्मों के विलेन शक्ति कपूर और क्लासिकल सिंगर शिवांगी कपूर की बेटी हैं। Shraddha Kapoor अपने फिल्मी करियर में कई फिल्में कर चुकी हैं। पर्सनल लाइफ की बात करें तो वो इसे लेकर काफ़ी प्राइवेट रहती हैं, लेकिन एक समय ऐसा था जब उनका नाम फरहान अख्तर से जुड़ा था। Shraddha Kapoor ने फिल्म तीन पत्ती के साथ अपने करियर की शुरुआत की थी। हालांकि इस फिल्म से उन्हें खास पहचान नहीं मिली। उन्हें पहचान फिल्म आशिकी टू से मिली थी, जिसमें वो आदित्य रॉय कपूर के साथ नजर आई थी। दोनों की केमिस्ट्री ने फैंस का दिल जीत लिया था। Shraddha Kapoor ने साल 2016 में फरहान अख्तर के साथ रॉक ऑन टू में काम किया था। रिपोर्ट्स की माने तो उस वक्त दोनों के बीच नज़दीकियां काफ़ी बढ़ गई थीं। दोनों के बीच गुपचुप अफेयर भी चल रहा था। दोनों को लेकर यह भी कहा जा रहा था कि फरहान और श्रद्धा लिव इन में रहने लगे थे। बताया जाता है कि जब ये बात शक्ति कपूर को पता चली तो वो अपनी पत्नी की बहन पद्मिनी कोल्हापुरी के साथ फरहान के घर पहुंच गए थे, जहां श्रद्धा और फरहान एक साथ बैठे मिले और ये देख शक्ति कपूर भड़क गए। कहा जाता है कि शक्ति कपूर ने अपनी बेटी का हाथ पकड़ा और उन्हें घर वापस ले आए। हालांकि जब ये खबर फैली और शक्ति कपूर से इसके बारे में पूछा गया तो उन्होंने इसे अफवाह बताया। हालांकि अब उनका नाम राहुल मोदी के साथ जोड़ा जा रहा है। श्रद्धा अनंत अंबानी और राधिका मर्चेंट के फंक्शन में शामिल होने के लिए जामनगर भी राहुल मोदी के साथ पहुंची। आपको बता दें कि राहुल एक राइटर हैं और फिल्म इंडस्ट्री से ही ताल्लुक रखते हैं।